Hi friends, welcome back to universe classes. स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से universe classes में, जो कि टीजीटी पीजीटी के लिए भूगोल की प्रैक्टिस सेट के साथ हम साठ क्वेश्चन के साथ उपस्थित हैं यहाँ पर। और ये साठ चुनिंदा क्वेश्चन है जो कि आपके आने वाले एग्जाम में डायरेक्टली देखने के लिए मिल सकते हैं। यदि आप टीजीटी पीजीटी या फिर lt_grade की तैयारी कर रहे हैं या फिर केवीएस की डेट प्लस की, तो आपका स्वागत है इस प्रैक्टिस सेशन के अंदर। चुनिंदा प्रश्न है जो कि आपको एग्जाम में डायरेक्टली यहाँ से देखने को क्वेश्चन मिल सकते हैं। आइए देखते हैं, क्वेश्चन के साथ साथ उसकी व्याख्या भी होगी, तो आप पेपर और पेन लेकर जरूर बैठें जिससे कि आप व्याख्या को नोट कर पाएँ जहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं। चलिए देखते हैं। स्ट्रेटा थ्योरी के का प्रतिपादन किस भूगोलवेत्ता द्वारा किया गया था? हर्बर्टसन, हार्टसोन, टेलर या फिर ब्लेचार्ड। ब्लेनचार्ड किसके द्वारा किया गया था? यह किया गया था आपका टेलर द्वारा। सी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट है। जनसंख्या वृद्धि के स्वरूप में एक दीर्घ कालावधि में घटित क्रमिक परिवर्तन को कहा जाता है जनसंख्या विस्फोट, जननांकी संक्रमण, जननांकी गत्यात्मकता या फिर जननांकी उप उपरोत्तरण। तो क्या बोलते हैं इसको? इसको बोलते हैं उपरांतरण। इसको बोलते हैं हम लोग जननांकी संक्रमण। बी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक तकनीकी शब्द जनसंख्या के आकार एवं कृषित भूमि के बीच के संबंध को व्यक्त करने के लिए प्रयुक्त होगा? तुलनात्मक घनत्व, कृषि घनत्व, कायिक घनत्व या फिर आर्थिक घनत्व। तो ऑप्शन नंबर क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस का जो करेक्ट आंसर है फ्रेंड्स वो हो जाएगा आपका सी, कायिक घनत्व। सी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। विश्व में जनसंख्या संसाधन प्रदेश निर्धारित करने वाले विद्वान का नाम है माल्थस, मार्क्स, एकरमैन या फिर जिमनरमैन। तो ये कौन थे? ये थे एकरमैन। सी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट है। निम्नलिखित में से किसने जननांकी संक्रमण सिद्धांत का प्रतिपादन किया? F W Notestine, W S Thomson, Karl Marx या फिर पी आर कॉक्स। यह किया है डब्ल्यू एस थॉम्सन ने। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से वर्ष के कौन से विशिष्ट समय में अधिकतम उष्णकटिबंधीय चक्रवात आते हैं? जून पाँच से नवंबर पच्चीस, जुलाई एक से नवंबर तीस, जून उनतीस से दिसंबर पाँच या फिर एक जून से नवंबर तीस तक। तो कब तक आते हैं? ये आते हैं एक जून से तीस नवंबर तक। डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। क्षोभमंडल में सम तापमान की सामान्य ह्रास दर निम्नलिखित में से कौन सा प्रदर्शित करता है? सिक्स पॉइंट फाइव डिग्री सेल्सियस प्रति किलोमीटर, साढ़े पाँच डिग्री सेल्सियस प्रति किलोमीटर, छः डिग्री सेल्सियस प्रति किलोमीटर या फिर पाँच डिग्री सेल्सियस प्रति किलोमीटर। ये क्या करता है? ये करता है सिक्स पॉइंट फाइव डिग्री सेंटीग्रेड प्रति किलोमीटर। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है। निम्नलिखित में से कौन स्विट्जरलैंड में उत्तर आल्प्स के विमुख ढाल पर बहती है? फॉन, सिरोको, मिस्ट्रल या फिर चिनूक। कौन सी बहती है? यह बहती है faun. Option number A correct है।
भूमध्य रेखा से लेकर ध्रुवों तक दाब और पवन के सही सतही घटक क्रम निम्नलिखित में से कौन सा है? ध्रुवीय पूर्वा हवा, पश्चिमी हवाएं, उपोष्ण उच्च दाब, व्यापारिक पवन। तो चौंतीस नंबर क्वेश्चन का जो सही दोस्तों जवाब है वो हो जाएगा डी, व्यापारिक पवन, उपोष्ण उच्च दाब, पश्चिमी हवाएं और ध्रुवीय पूर्वा हवा। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट हो जाएगा। भारत का उत्तर दक्षिणी विस्तार तथा पूर्व पश्चिमी विस्तार है 3214 किलोमीटर तथा 2970 किलोमीटर, 3214 किलोमीटर तथा 2933 किलोमीटर, 3314 किलोमीटर तथा 2933 किलोमीटर, या फिर डी 3314 किलोमीटर तथा 2970 किलोमीटर। तो इसका जो करेक्ट आंसर है, हम पूरी उम्मीद करते हैं कि आप इसका अच्छे से जवाब दे पाएंगे। 35 नंबर क्वेश्चन जो आंसर है वो जाएगा बी, तीन हज़ार दो सौ किलोमीटर चौदह किलोमीटर तथा ये ऐसे है, ये ऐसे 3214 है और जो ऐसे है ये हो जाएगा आपका 2933 किलोमीटर। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। सबसे लंबी समुद्र तटीय रेखा निम्न राज्य राज्य के साथ किसके साथ है? महाराष्ट्र, उड़ीसा, केरल या फिर गुजरात। तो सबसे जो निम्न तटीय राज्य है, नहीं नहीं, सबसे लंबी समुद्र तटीय रेखा किस राज्य की है? तो वो है गुजरात की। 36 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा D, option number D correct हो जाएगा। हिमालय में हिम रेखा निम्न के बीच होती है 5500 से 6000 मीटर, 4000 से 5800 मीटर, 4500 से 6000 मीटर या फिर इनमें से कोई नहीं। तो 37 नंबर का जो क्वेश्चन है वो जाएगा डी, इनमें से कोई नहीं। अगला क्वेश्चन लेते हैं। काली मिट्टी कपास की कृषि के लिए उपयुक्त होती है, उनमें नाइट्रोजन तथा जैव पदार्थ प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। इसमें से कौन सा करेक्ट हो जाएगा? ए तथा आर दोनों सही हैं तथा आर ए की सही व्याख्या है। ए और आर दोनों सही हैं परंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं है। डी ए सही है परंतु आर गलत है, या फिर डी ए गलत है परंतु आर सही है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है ए सही है लेकिन आर क्या है, गलत है। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं। निम्न में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है? नांगल बांध सतलज नदी, सरदार सरोवर परियोजना नर्मदा नदी, नागार्जुन सागर परियोजना गोदावरी नदी, हीराकुंड बांध महानदी। तो इसमें से कौन सा सही नहीं था ये आपको बताना था। तो इसमें जो सी है ये सही नहीं है, नागार्जुन सागर कृष्णा नदी पर है। कहाँ पे है ये? कृष्णा नदी पर है। अगला क्वेश्चन लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? गढ़जात पहाड़ियाँ उड़ीसा, मांडव पहाड़ियाँ महाराष्ट्र, नल्लामलाई पहाड़ियाँ आंध्र प्रदेश, शिवराय पहाड़ियाँ तमिलनाडु। तो कौन सा सही सुमेल नहीं इसमें से ये आपको बताना है। तो जो इसका जो सही सुमेल नहीं है वो है मांडव पहाड़ियाँ, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। बाकी गढ़जात पहाड़ियाँ उड़ीसा सही है, नल्लामलाई पहाड़ियाँ आंध्र प्रदेश और शिवराय पहाड़ियाँ तमिलनाडु में स्थित हैं।
तमिलनाडु में शरदकालीन वर्षा अधिकांशतः किन जिन कारणों से होती है वे हैं पश्चिमी विक्षोभ, दक्षिणी पश्चिमी मानसून, उत्तर पूर्वी मानसून या फिर दक्षिण पूर्वी मानसून। तो कौन सा है? ये है उत्तरी पूर्वी मानसून। सी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट है। सूची एक को सूची दो से मिलाना है। अभी अभी हमने इसको करेक्ट, अभी पीछे हमने इसको सॉल्व किया है। इसको मिलाना एक तरफ परियोजना है और एक तरफ इसकी अवस्थिति है। चलिए इसको मैच करते हैं तो देखिए क्या हो जाएगा। जो भाखड़ा नांगल परियोजना वो किस नदी पर है ये आपको बताना था। तो भाखड़ा नांगल कहाँ पे है? ये है सतलज नदी पर। तो ए का चार। हीराकुंड, हीराकुंड कहाँ पे है? हीराकुंड है महानदी पर, हीराकुंड महानदी पर है। और इदुक्की कहाँ पर है? तो इदुक्की है आपके भाखड़ा नांगल सतलज पे है, हीराकुंड महानदी पर है और नागार्जुन सागर कृष्णा नदी पर और इदुक्की क्या पे है? पेरियार पे है। तो कौन सा है? ए का चार, बी का दो, ए का चार, बी का तीन है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, विश्व में हरित क्रांति के जनक कौन है? Norman E Borlaug, M S Swaminathan, G S Khush या फिर बी पी पाल। तो ये कौन है? ये हैं आपके फोर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हो जाएगा ई, नॉर्मन ई बोरलाग। किस राज्य में, भारत के किस राज्य में सर्वाधिक काफ़ी उत्पादन की जाती है? महाराष्ट्र, केरल, उड़ीसा या फिर कर्नाटक। तो कहाँ की जाती है? यह की जाती है कर्नाटक में। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। तालचेर एक प्रसिद्ध कोयला क्षेत्र है, आंध्र प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में, झारखंड में या फिर उड़ीसा में। कहाँ पर है? यह है उड़ीसा में। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। यदि पृथ्वी की घूर्णन गति न हो तो इसका परिणाम यह होगा कि दिन और रात का चक्र नहीं होगा, केवल एक ऋतु होगी, सूर्योदय और सूर्यास्त नहीं होगा। दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनना है। तो यदि पृथ्वी घूर्णन गति न करे तो क्या होगा? इसका जो परिणाम होगा ये हो जाएगा आपका दिन और रात का चक्र नहीं होगा और तीसरा सूर्योदय और सूर्यास्त नहीं होगा। बी ऑप्शन इसका करेक्ट है। शीतकालीन अयनांत विंटर सोलिस्टिक के संबंध में कौन सा कथन सही है? उत्तरी ध्रुव पर 24 घंटे अंधेरा छाया रहता है, यह 21 जून को होता है। दक्षिणी ध्रुव पर 24 घंटे अंधेरा छाया रहता है या फिर सूर्य सर्वोच्च पर होता है। तो कौन सा गलत है? ये हो जाएगा उत्तरी ध्रुव पर 24 घंटे अंधेरा छाया रहता है, ए ऑप्शन करेक्ट है। लौह अयस्क का निक्षेप निम्नलिखित में से किस क्रम की चट्टानों में पाया जाता है? टर्शियरी, धारवाड़, गोंडवाना या फिर विंध्यन। तो जो यह पाया जाता है, यह पाया जाता है धारवाड़ क्रम की चट्टान में। बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। फिर से है सूची एक सूची दो से मिलाना है, इसे बताना है कौन सा इसका करेक्ट आंसर होगा। तो चलिए मिलाते हैं इसको, और आप भी मिलाने की पूरी पूरी कोशिश करिए, जिससे कि आप क्या क्या होगा, जितना आप कोशिश करेंगे उतना आप क्वेश्चन सही कर पाएंगे। डेट्राइट कहाँ पर है? ये मोटर उद्योग है, डेट्राइट है मोटर उद्योग।
ए का दो। हैमबर्ग क्या है? हैमबर्ग जो आपका पोत निर्माण है, हैमबर्ग पोत निर्माण। और पिट्सबर्ग क्या है? आपको पता होगा लोहा इस्पात। और ओसाका जो है वस्त्र उद्योग। ए का तीन, बी का चार, ए का तीन बी का चार किसमें है? ए का तीन बी का चार, और ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ए का तीन बी का चार, एक और मिलाना है। सी का क्या था? पिट्सबर्ग किसका था? तो पिट्सबर्ग था आपके ऑप्शन नंबर बी इसमें करेक्ट हो जाएगा। ए का तीन बी का चार सी का एक और डी का दो। मैंने ऊपर मिला दिया है, आप वहाँ से मैच कर सकते हैं। विश्व में सबसे बड़े कोयले के भंडार किस देश में हैं? यूएसए, भारत, यूक्रेन या फिर ऑस्ट्रेलिया। तो कहाँ पर हैं? यह है आपके यूएसए में। ए ऑप्शन करेक्ट है। निम्न में से किस देश की स्थानांतरणशील कृषि को तमराई के नाम से जाना जाता है? श्रीलंका, म्यांमार, फिलीपींस या फिर थाईलैंड। तो यह है थाईलैंड में जो स्थानांतरणशील कृषि है उसको तमराई के नाम से जानते हैं। किरकुक जो विश्व में सर्वाधिक महत्वपूर्ण तेल क्षेत्र है कहाँ स्थित है? ईरान, इराक, कुवैत या फिर रसिया यानी कि रूस में। यह है इराक में। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। निम्नलिखित में से कौन सा एक पुनर् पुनर्नवीकरण ऊर्जा नहीं है? भूतापीय ऊर्जा, जल विद्युत, आणविक ऊर्जा या फिर सौर ऊर्जा। तो जो आणविक ऊर्जा होती है यह जो है इसको इसको रिसाइकिल नहीं किया जा सकता है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा इसका, सी ऑप्शन करेक्ट है। ट्रांस कॉन्टिनेंटल स्टुअर्ट राजमार्ग किसको जोड़ता है? पश्चिम में पर्थ और पूर्व में सिडनी, उत्तर में पोर्ट वीपा और दक्षिण में पोर्टलैंड, पश्चिम में पोर्ट हालैंड और पूर्व में ब्रिस्बेन, या फिर चौथा है उत्तर में पोर्ट डार्विन और दक्षिण में पोर्ट आंगस्टा। तो कौन सा किसको जोड़ता है? यह जोड़ता है उत्तर में पोर्ट डार्विन और दक्षिण में पोर्ट आंगस्टा को। जलोढ़ मैदानों में निम्नलिखित में से किस अधिवासों निम्नलिखित में से अधिवासों का कौन सा प्रतिरूप मिलता है? रेखी प्रतिरूप, वृत्ताकार प्रतिरूप, आयताकार प्रतिरूप या फिर नेबुला प्रतिरूप। तो कौन सा है? सी ऑप्शन इसका आयताकार प्रतिरूप, सी ऑप्शन करेक्ट है। कोनाड विच्छिन्नता निम्नलिखित में से किसके बीच पाई जाती है? बाहरी और भीतरी कोर, सीएल और सीमे यानी कि सियाल और सीमा, सीमा और नीफे या फिर ऊपरी मेंटल और निचली मेंटल। तो किसके बीच पाया जाता है? यह पाया जाता है सियाल और सीमा के बीच में। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। ग्रेनाइट से निर्मित केंद्रित चट्टान है कोबाल्ट, स्लेट, नीस या फिर बेसाल्ट। कौन सा है? यह है नीस। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट है। ज्वालामुखी से निकलने वाली धूल और राख सामग्री को किस रूप में जाना जाता है? पायरोक्लास्टिक, हाइपरक्लास्टिक, हेपिरोक्लास्टिक या फिर सीरोक्लास्टिक। तो इसको जाना जाता है पायरोक्लास्टिक के नाम से। ए ऑप्शन करेक्ट है। निम्न में से किसने प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत का प्रतिपादन किया था? Harry Hess, Hallam, W J Morgan या फिर हर्ट हटर्जल ने। किसने किया था? इसको किया था पारित डब्ल्यू जे मोर्गन ने। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट है। भूदृश्य संरचना प्रक्रम एवं अवस्था का परिणाम है।
यह किसका कथन है? पेंक, डेविस, हटन या फिर होम्स। तो यह किसका कथन है? यह जो कथन है यह है डेविस का। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस भू आकृति का निर्माण हिमानी अपरदन से नहीं हुआ है? सर्क, नूनाटक, हार्न या फिर डुमलिन। किसका नहीं हुआ है? तो डुमलिन का निर्माण नहीं हुआ, बाकी इन तीनों का हुआ है। लास्ट क्वेश्चन आज के इस सेशन का, ज्वार भाटा की उत्पत्ति संबंधित प्रगामी तरंग सिद्धांत यानी कि किसने प्रतिपादित किया था? जो सिद्धांत हैं और उसके प्रतिपादन है उससे जो रिलेटेड प्रश्न है उससे दो से तीन क्वेश्चन आपके टीजीटी एग्जाम में आएंगे, तो आप इसको ज़रूर से याद रखें और नोट कर लें कहीं। तो किसने किया था? यह किया था आपके विलियम वेल ने।